हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome all of you to Let's Crack UPSC CSE। So finally हम अपनी M Laxmikant की सीरीज को अब से कंटिन्यू कर रहे हैं और डेली आपके लिए बाइलिंगुअल क्लासेस की दो या तीन वीडियोस आपके लिए रेगुलर अब से आएंगी और रिकॉर्डेड सेशंस रहेंगे। आप लोग सब इसको अच्छे से देखना, मज़ा आएगा, बहुत बेहतरीन रहेंगे और लाइन बाय लाइन बहुत डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन रहेगा। आप लोग लेकिन इसको शेयर ज़रूर करना, जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उतना ज़्यादा हमारा भी मोटिवेशन जो है वो बना रहता है। चलिए स्टार्ट करने से पहले जो मेरे नए दोस्त हैं मेरे बारे में नहीं जानते, मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने public administration and political science दोनों से डबल एमए किया है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ, एमफिल में गोल्ड गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ, बीएड, सीटेट, नेट, जेआरएफ सब क्वालिफाइड है, पीएचडी अभी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को है। अगर आपको कब पीडीएफ चाहिए कंप्लीट बुक की, फ्री पीडीएफ, तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। ये ध्यान रखिए, टेलीग्राम चैनल का नाम है Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। फ्री पीडीएफ आपके लिए अवेलेबल है, कंप्लीट सारे सिलेबस की फ्री पीडीएफ, ऑलमोस्ट सारी पॉपुलर बुक्स की फ्री पीडीएफ मैंने वहां पर आपके लिए अवेलेबल करा रखी है, आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी क्लासेस का नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। याद रखिएगा नाम Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला। और बाकी अगर आप इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हैं, कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं यूपीएससी का, तो आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Unacademy का ऐप डाउनलोड करके ये गेट सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन आता है। जब इस पर टच करेंगे तो ऐसे दो ऑप्शंस आपके सामने खुलेंगे, एक प्लस कोर्स और एक आइकॉनिक। अब दोनों चीजें सेम है, आइकॉनिक में कुछ फैसिलिटीज एक्स्ट्रा हैं, जैसे आइकॉनिक में आपको Unacademy की तरफ से एक मेंटर प्रोवाइड किया जाता है जो आपको गाइड करता है, साथ ही आइकॉनिक में आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस जो है वो एक्स्ट्रा मिलती है रेगुलर बेसिस पर, तो आपके मेंस में स्कोर अच्छा करने की पॉसिबिलिटीज ज़्यादा रहती है। इससे आप एग्जाम क्लियर करने में ज़्यादा आप सक्षम, ज़्यादा कैपेबल हो पाओगे। इसीलिए फीस में थोड़ा सा डिफरेंस भी है। हाँ, मैं आपकी हेल्प जरूर कर सकता हूँ। आप जब भी Unacademy का कोर्स बाई करेंगे, सब्सक्रिप्शन लेंगे, तो वो ध्यान रखना कैसे, जब भी आप कोर्स ज्वाइन करते हैं ना, तो यहाँ पर अप्लाई कोड का एक ऑप्शन आता है। इस अप्लाई कोड में आपको L Y L I V E ये अप्लाई करना है। तो उस टाइम जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेंगे, उस टाइम जो भी ऑफर चल रहा होगा, चाहे वो टेन परसेंट डिस्काउंट हो, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट हो, या कुछ एक्स्ट्रा मंथ मिलने हो, जो भी ऑफर्स जो टाइम टू टाइम आते रहते हैं वो आपको ऑफर मिल जाएंगे, डिस्काउंट हो जाएगा फीस के अंदर। प्लस में कंप्लीट बुक्स सारी की सारी आपके घर पर आप तक पहुंचा दी जाएंगी, आपके हाउस पर, आपके विद बैग Unacademy. और लेटेस्ट अपडेटेड बुक्स हैं, वो स्टडी मटेरियल बिल्कुल लेटेस्ट अपडेटेड है। इसके साथ साथ सारे टीचर्स कंप्लीट 150 एजुकेटर्स की क्लासेस आपको वहां पर मिल जाएंगे। आप किसी भी टीचर से कुछ भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, किसी भी लैंग्वेज में, हिंदी में भी, इंग्लिश में भी। सबसे बड़ा बेनिफिट होगा कि मैं आपको पर्सनली गाइड करूंगा अगर आप ये रेफरल कोड अप्लाई करते हैं। और एग्जाम में पास होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो एक टीचर की पर्सनल गाइडेंस ही होती है। अगर आप प्रॉपर गाइडेंस चाहते हैं तो मैं आपको प्रॉपर पर्सनली गाइड करूंगा और मैं अपने सारे स्टूडेंट से खुद वन ऑन वन मैं ही बात करता हूं विदाउट मैनेजर असिस्टेंट के। मैनेजर मेरे पास भी हैं लेकिन वो व्हाट्सएप पर रिप्लाई करते हैं, बाकी जब भी कॉलिंग होती है तो आपकी बात मेरे से ही होती है। तो आपको प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, रेगुलर वन ऑन वन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वही है। तो उसके लिए आप ये कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा। फिर चाहे आप प्लस का कोर्स लेते हैं चाहे आइकॉनिक कोर्स लेते हैं, कोशिश करना है कि दो या तीन साल का ही कोर्स लें क्योंकि वही बेनिफिशियल है। उसमें आपका रिवीजन भी हो जाता है कोर्स पूरा होने के साथ, उससे कम का कोर्स बेनिफिशियल नहीं है। आप ऑप्शनल लेना चाहते हैं सेपरेटली तो ऑप्शनल भी ले सकते हैं इस कोड के साथ। ईएमआई के थ्रू भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, क्रेडिट कार्ड या बजाज कार्ड। अगर वो नहीं है तो अनअकैडमी एजुकेशन लोन प्रोवाइड करती है, उसका प्रोसेस भी आपको पता चल जाएगा, मेरे से कॉन्टेक्ट कर लेना। या जब भी अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करते हैं तो अनअकैडमी से कॉल आती है, उनसे पूछ लेना, तो वो आपको लोन का प्रोसेस भी करवा देंगे। और इसमें ध्यान रखना बड़ा इजीली हो जाता है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता। लेकिन कोड याद रखना है, उनको बताना है बार बार कि ललित सर के एल वाई लाइव कोड से ही लेना है, कोड लगेगा एल वाई लाइव ही, वो लगा करके ही लेना है, तो ही आपको सारी चीजों में हेल्प मेरी तरफ से भी रहेगी। और अनअकैडमी सिविल सर्विस चैंपियनशिप 27 को है, है ना, वन ऑन वन मेंटरिंग मैंने आपको बता ही दिया। अनअकैडमी की स्टोर इस तरीके से ओपन हो चुके हैं जहां पर आप डायरेक्ट टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, ये भी आपको रेगुलर फैसिलिटीज मिलती रहेंगी। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं, Chapter 10 हमारा जो Amendment of the Constitution उसको लेकर के। देखिए इस चीज को समझिए, आपसे कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि is Indian constitution is a living document, क्या भारत का संविधान एक जीवित दस्तावेज है? एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है इस तरीके का किसी एग्जाम में, तो उसका करेक्ट आंसर रहेगा यस, हाँ। अब लिविंग डॉक्यूमेंट का मतलब ये नहीं है कि इंसानों की तरह, ह्यूमंस की तरह हम जिंदा होकर के चल रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, बोल रहे हैं, नहीं। लिविंग डॉक्यूमेंट बेसिकली हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें समय के अकॉर्डिंग, है ना, टाइम के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम उसमें चेंजेस कर सकते हैं, वो रिजिड नहीं है कंप्लीटली। जैसे एक ह्यूमन बॉडी है उसको हम लिविंग का बोलते हैं, उसमें चेंज होते हैं, टाइम टू टाइम चेंज होते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि जब आपका बर्थ हुआ, जब आपका जन्म हुआ तो उस टाइम आप एकदम से उसी टाइम से ही बड़े एकदम हट्टे कट्टे पैदा होकर के बड़े हैंडसम या स्मार्ट या ब्यूटीफुल इस तरीके से बन करके आए हो। पहले छोटे बच्चे रहे, बेबी रहे, फिर धीरे धीरे टाइम के अकॉर्डिंग आपने ग्रो किया, आपकी बॉडी ग्रो की, है ना, आप बॉडी के साथ साथ आपने चीजें लर्न करना सीखा, आपकी मेंटेलिटी ग्रो हुई, टाइम के अकॉर्डिंग आपने चीजें चेंज की, चेंज हुई, है ना, तो वो एक लिविंग क्रिएचर की निशानी मानी जाती है। ऐसे ही कॉन्स्टिट्यूशन भी है, भारत का, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको हम लिविंग डॉक्यूमेंट बोलते हैं। उसका रीजन यही है, जीवित दस्तावेज इसलिए बोलते हैं क्योंकि समय के अनुसार उसमें संशोधन कर सकते हैं। अब ये संशोधन है क्या, किस तरीके की चीजें हैं, इस चीज को समझना है।
ठीक है, अब मैं आपको एक एक करके सारी चीजें यहां से समझाते हुए चले जाएंगे। लाइक एनी अदर रिटर्न, एक और चीज समझना है, मैं यहां पर आपको इंपॉर्टेंट लाइंस को ही एक्सप्लेन करूंगा, जो काम की नहीं है उनको हम स्किप कर देंगे, वो उनको आपको भी यूज नहीं करना है। जो मेन मेन चीजें हैं उनको मैं आपको बताता चलूंगा, उनको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में, और वही आपके नोट्स भी हो जाएंगे। तो क्लास के साथ साथ आपके नोट्स भी रेडी होते हुए चलेंगे। ठीक है, like any other written constitution, the Constitution of India also provides for its amendment in order to adjust itself to the changing conditions and the need. Same चीज जो मैंने आपको बताया। अब देखिए, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के लिए ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी थी, क्योंकि जो चीज मान लीजिए, इस चीज को समझिए, हम इंडिपेंडेंट कब हुए? 1947 में आजाद हुए। ठीक है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो फोर्स में आया, लागू कब हुआ, इंप्लीमेंट कब हुआ, तो 1950s में ये हुआ। ठीक, 1950 में लागू हुआ, 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950। अब मान करके चलिए कि वही कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीटली बना करके इंडिया पे के सिटीजन्स के ऊपर थोप दिया जाता, उनको कह दिया जाता कि भैया यही इसी के अकॉर्डिंग सारा वर्क होगा और इसमें आप कोई चेंज नहीं कर सकते। तो आप सोचिए, टाइम के अकॉर्डिंग तो चीजें बदलती हैं, टाइम के अकॉर्डिंग तो बहुत सारी चीजों में मॉडिफिकेशन करने की रिक्वायरमेंट होती है। अब ऐसे में सिचुएशन और चेंजिंग टाइम के अकॉर्डिंग अगर आप उसमें चेंज नहीं कर पाते, मॉडिफिकेशन नहीं कर पाते, तो वो कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना एक बर्डन हो जाता हमारे ऊपर, बहुत बड़ा बर्डन हो जाता, उसमें फंस के रह जाते, हमारी सारी चीजें एकदम खत्म सी होती चली जाती। ये सारी की सारी चीजें हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स को पता थी, इसीलिए उन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पार्ट 20 में एक आर्टिकल जोड़ किया, जोड़ा, सिंगल आर्टिकल, आर्टिकल 368, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट से था। उनको पता था कि यार हमने इनिशियली कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, हमने इतने सारे कंट्रीज का कॉन्स्टिट्यूशन को स्टडी करके अभी एक अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन बना तो दिया है, लेकिन कोई भी चीज जो फर्स्ट टाइम में एक बार में बनाई गई है वो अपने आप में बहुत परफेक्ट नहीं होती है। टाइम के साथ, चीजों के साथ धीरे धीरे ग्रो होते होते उसमें चीजें ठीक होती हैं। तो उनको पता था कि कॉन्स्टिट्यूशन में हो सकता है अभी के लिए बेटर हो, इन फ्यूचर इस ये चीज इतनी बेटर ना हो, तो उसको चेंज करने के लिए स्कोप होना चाहिए, जगह होनी चाहिए। उसके लिए इन्होंने आर्टिकल 368 इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया। ठीक है, अब यह ध्यान रखना है कि however the procedure laid down for its amendment is neither as easy as in Britain, ठीक है, nor as difficult as in USA. इस चीज को समझना है। अब हम तो इंडियंस है ना, तो हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स ने भी इस चीज को सारे कंट्रीज में चेक किया था, देखा था।
तो उन्होंने देखा कि यार ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन है वो तो बहुत इजीली चेंज हो जाता है, कोई भी बिल, कोई भी नॉर्मल बिल वहां पर पास किया जाता तो मान लिया जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज हो गया यार, नॉर्मल एक्ट के थ्रू भी। तो इंडिया में तो ऐसा कर नहीं सकते थे भाई, अगर नॉर्मल एक्ट के थ्रू अगर पास करने की बात कर देते तो जो भी गवर्नमेंट होती वो तो अपने अकॉर्डिंग अपनी मन मर्जी से कोई भी चेंज कर लेती, किसी भी चीज को चेंज कर देती, इवन आपके फंडामेंटल राइट्स या आपके लिए कुछ भी चीज होती उन सबको खत्म कर देती, अपने आप को सुपर पावरफुल बना देती अगर ऐसा होता तो। तो उनको लगा कि यार ना, ब्रिटेन वाला फंडा है ना, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होना तो ठीक है, लेकिन ब्रिटेन वाला जो सिस्टम है ना वो इंडिया में काम नहीं करेगा, क्योंकि इंडिया में तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो है अभी स्टार्ट ही हुआ था। 1947 में हम आजाद होने हुए थे ना, नई नई तो आजाद हुए, तो फिफ्टी नाइनटीन फिफ्टी आते आते हमने कितना एक्सपीरियंस, कुछ एक्सपीरियंस था ही नहीं, तो हमें पता था हम पॉलिटिकली उतने मैच्योर नहीं है। अगर ऐसा ब्रिटेन जैसा कर दिया तो तबाही मच जाएगी, तबाही है ना, गड़बड़ हो जाएगी। फिर उन्होंने देखा अमेरिका में भी है, लेकिन अमेरिका में भी एक दिक्कत ये थी कि अमेरिका के अंदर तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना है तो अगर पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा डिफिकल्ट अगर कहीं पर है संविधान में संशोधन करना, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना, तो वो यूएसए ही है। इसीलिए बहुत कम अमेंडमेंट वहां पर हुए हैं, क्योंकि वहां पर यूनियन गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट्स जो हैं वहां के, उनकी भी, उनका भी कंसेंट लगता है, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है वहां पर किसी भी चीज को अमेंडमेंट करना। अगर अमेरिका के प्रेसिडेंट को कोई चीज चेंज करानी है तो भाई उसके लिए इतना बड़ा बिग टास्क होता है, नाको चने चबाना। नाको चने चबाना ऐसे मत समझ लेना कि नाक से चने चबाए जाते हैं, है ना। आ, नाक <laughs> वो एक कहावत है, एक बोलने का एक तरीका होता है, जैसे नॉर्मली बोलते हैं ना कुछ कुछ, तो वो कहावत है, इसका मीनिंग ये होता है it is very difficult to do this work. नाको चने चबाना, उसका मतलब ऐसा मत करना कि आप कोई चने लेकर के नाक में डाल करके चबाने लग जाओ, पता चले कुछ और ही हुए, ठीक है। तो वो बड़ा टफ है वहां पर यूएसए के अंदर, वो नहीं हो सकता है। अब जब ये बात हम कर रहे थे तो हम इंडियंस की एक बहुत बड़ी खासियत है कि हम हर चीज का एक सही रास्ता निकाल लेते हैं, एक मिडल वे निकाल लेते हैं। और हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स तो इतने अच्छे थे, इतने इंटेलिजेंट थे, इतने हाईली क्वालिफाइड थे, एक्सपीरियंस था उनको पास सब कुछ। तो जिस तरीके से हम हर चीज के जुगाड़ में माहिर है, तो हमने इस अमेंडमेंट के लिए भी बीच का रास्ता अपना लिया। जैसे नॉर्मली हम कभी भी मार्केट में बार्गेन करने जाते हैं या कोई भी सामान खरीदने जाते हैं या किसी चीज के ऊपर हमें कंसेंट, सहमति बनानी होती है, तो हम क्या करते हैं कि चल भाई ना तेरी ना मेरी, बीच में बात कर लेते हैं। दुकानदार से आप शॉपकीपर के पास जाते हैं, एक मान लीजिए आप सब्जी वाले के पास गए और सब्जी वाले के पास जाकर के आपको टमाटर लेना है, टोमेटोज, और सब्जी वाला जो है आपके वो आपको बोल रहे हैं कि भाई ये फिफ्टी रुपी के जी मिलेगा, और आप कहोगे नहीं भैया फिफ्टी नहीं फोर्टी, प्लीज़ भैया फोर्टी लेंगे हम तो। <laughs> ठीक है, और वो कह रहे हैं ना जी मैडम पचास से एक रुपया कम ना दूं, देना है तो दे, पचास ही रुपये लेंगे, है ना। फिर बाद में आकर के दोनों बीच में कर लेते हैं कि चलो ठीक है, ठीक है भैया, ना आपकी ना मेरी, चलो फोर्टी फाइव पर डन करते हैं। <laughs> ठीक, वो भी कहेगा ठीक है मैडम चलो, ना हमारी ना थारी, पैंतालीस रुपए लो, फोर्टी फाइव रुपए लो। बीच में बीच का एक रास्ता निकाल लेते हैं, दोनों पक्ष खुश हो जाते हैं, है ना। दोनों को लगता है यार हमें लॉस नहीं हुआ और हमारा काम भी अच्छे से हो गया। तो ऐसे ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट के लिए हमने एक बीच का मिडल ऑफ द वे निकाला ब्रिटेन और यूएसए का, ठीक है। हमने सोचा कि यार हम हमारी कंडीशंस के अकॉर्डिंग इसको बनाएंगे। हमारे इंडिया में पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में सारे के सारे प्रोविजन जो हैं उनके लिए कोई एक प्रोसेस अमेंडमेंट का रखना ठीक नहीं होगा, रैशनल नहीं रहेगा। इसलिए एक काम करते हैं, जो नॉर्मल प्रोविजंस हैं उनके लिए एक नॉर्मल प्रोसेस बना देते हैं अमेंडमेंट का, लेकिन जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो states and centre, centre state relations को इंपैक्ट करते हो, ऐसी कुछ चीजों को उसके लिए हम अमेंडमेंट की प्रोसेस को बड़ा टफ बना देते हैं। इसके पीछे रीजन ये था कि ताकि अगर कोई नॉर्मल चीज है और उसमें चेंज करना है तो गवर्नमेंट अपना वर्क करने के लिए कर सके, लेकिन कोई एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसमें चेंज करना है तो कोई भी गवर्नमेंट अपने मर्जी से नहीं कर सकते, कर, कर पाए, उसके लिए उसको एक बहुत बड़ा समर्थन, बहुमत, मेजोरिटी, कंसेंट उसको लेना पड़े, ठीक। तो ये प्रोसेस करते हुए हमने दोनों का मिडल वे अपनाया और भारत के संविधान को इसीलिए कहा जाता है, in other words the Indian constitution is neither flexible nor rigid but a synthesis of both. ना तो लचीला है ना ही ठोस है। और यहां से एमसीक्यू का क्वेश्चन बन जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। आपसे कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, consider the following statements regarding Indian constitution, Bharat के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, और उसमें आपको दे दिया जाएगा Indian constitution is only inspired by British constitution, Bharat का संविधान केवल ब्रिटेन के संविधान से ही प्रभावित है। दूसरा सेकंड दे दिया जाएगा, Indian constitution can be amended same या लाइक यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन की भारत का संविधान भी अमेरिका के संविधान की तरह ही संशोधित किया जा सकता है। एक और स्टेटमेंट दे दी जाएगी, थर्ड स्टेटमेंट कि Indian constitution is very easy to amend, Bharat का संविधान संशोधन करना बहुत आसान है। थर्ड स्टेटमेंट दे दिया जाएगा, Indian constitution is nor is neither flex, इसको बोल दिया जाएगा Indian constitution is neither flexible nor rigid, कि भारत का संविधान ना तो बहुत लचीला है और ना ही बहुत ही कठिन या कठोर है। और फिर आपको नीचे दे दिया जाएगा कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, और आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे A 1 2 3 4 correct, B 1 2 3 correct, C only 2 correct, D only 4 correct. तो इसमें आपको लास्ट स्टेटमेंट पे टिक लगा देनी है, बाकी सारे स्टेटमेंट गलत थी। तो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस में इस तरीके से क्वेश्चंस यहां पर आएंगे, ये आपको याद रखना है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये हर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का नेचर किस तरीके से, वो नोर, अगर हम बात करते हैं नीदर फ्लेक्सिबल नोर रिजिड। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखने की, ये है कहां। जैसे आपको पता है ना फंडामेंटल राइट्स के बारे में आप बात करते हो तो सबको पता होगा कि fundamental rights are in part 3 of Indian constitution, और कौन कौन से आर्टिकल से वो भी आपको सारी की सारी चीजें पता बता देंगे, आर्टिकल 12 to 35, this is this, this and that, this and that, सब कुछ। लेकिन इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि कौन से पार्ट में क्या है। तो Amendment of the Constitution के लिए एक सेपरेट पार्ट बनाया गया है, जिस पार्ट को हम बोलते हैं पार्ट 20, ठीक है। और उसके अंदर केवल एक ही आर्टिकल है, सिंगल आर्टिकल है, आर्टिकल 368। और ये आर्टिकल बड़ा ही मजेदार, बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज के साथ है। उन कॉम्प्लेक्सिटीज और उन चीजों को हम जब केशवानंद भारती केस और बेसिक स्ट्रक्चर वाला जो मामला है उसको जब देखेंगे तो उसमें हम डील करेंगे, तो आपको बहुत इंटरेस्टिंग वे में सारी चीजें मैं समझाऊंगा, बहुत मजेदार कहानियां वो आएंगी। अभी बस बेसिक पहले प्रोसेस जान लेते हैं कि प्रोसेस क्या है, फिर बेसिक स्ट्रक्चर समझने में बड़ा ईजी रहेगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस दिया गया है पार्ट 20 आर्टिकल 368, इंपॉर्टेंट है, नोट्स आपके यहां पर बन जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि किस किस तरीके से करने की पावर है, ये पावर किसको दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की। तो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की पावर जो है वो पार्लियामेंट को दी गई है, ठीक है, पार्लियामेंट को दी गई है, संसद को दी गई है। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि who can amend Indian constitution, Bharat के संविधान में संशोधन कौन कर सकता है, और आपको उसमें ऑप्शंस दे दिए जाएंगे, A judiciary, B parliament, C executive, D president. अब आप कंफ्यूजन में आ जाओगे, तो आपको लगेगा यार जुडिशरी भी तो कॉन्स्टिट्यूशन में जुडिशरी के इंटरप्रिटेशन से भी तो चेंज हो जाते हैं। आर्टिकल 21 उसके अंदर कितने सारे एक्सप्लेनेशन जुडिशरी ने दिए, जिससे आर्टिकल 21 का जो दायरा था, जो एरिया था, वो बहुत ज्यादा फैलता फैलता बढ़ता हुआ बड़ा हो गया। लेकिन इसमें आपको एक चीज समझना है कि अमेंडमेंट करने की पावर जो है वो केवल पार्लियामेंट को दी गई है। जुडिशरी जो करता है ना वो केवल इंटरप्रिटेशन करता है, तो इंटरप्रिटेशन के अंदर वो बता देता है कि ये चीज इसके अंदर ऑलरेडी इंसर्टेड है, उसके लिए अमेंडमेंट करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। अमेंडमेंट का वर्क जो है वो पार्लियामेंट ही करेगा। रीजन क्या है कि पार्लियामेंट बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करता है? वो रिप्रेजेंट करता है पीपल्स को, लोगों को, जनता को। तो अल्टीमेटली ये पावर, ये इसके पीछे का थॉट प्रोसेस ये था कि जनता डिसाइड करे कि उनको क्या रिक्वायरमेंट है। अब जनता कैसे डिसाइड करेगी? अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स। पीपल कैसे डिसाइड करेंगे, सिटीजन्स कैसे डिसाइड करेंगे? अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू, ठीक है, वो है। तो पार्लियामेंट इसमें अमेंड कर सकती है, लेकिन बट ये चीज ध्यान रखना, however the parliament can not amend those provision which form the basic structure of the constitution. अब इसके लिए एक अलग सेपरेट चैप्टर है जो नेक्स्ट चैप्टर में हम पढ़ेंगे बेसिक स्ट्रक्चर का। अभी यहां पर बे-, बेसिक सी चीज समझ लीजिए, बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट तो कर सकते हैं, बट कुछ फीचर्स इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत असेंशियल है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, आप उसको रिप्लेस नहीं कर सकते, उसमें अमेंड नहीं कर सकते। लाइक वाटर, अगर हम एक ह्यूमन लाइफ से लें, पानी है ना, सैया ने देखा ऐसे में पानी पानी हो गई, टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगाई। पानी का नाम सुनते गाने आ जाते पानी के खूब सारे। देखिए तो एक चीज समझिए, आप पानी को, वाटर को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है, सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते आप। ये हो सकता है कि उसकी जगह पर कभी प्यास लगे, किसी ने कोल्ड ड्रिंक पी ली, किसी ने दूध पी लिया, किसी ने कोकोनट वाटर पी लिया, नारियल पी लिया, लेकिन अल्टीमेटली जो नॉर्मल ड्रिंकिंग वाटर है वो तो रिक्वायर्ड है ही भाई, उसके बिना तो जिंदगी चलेगी नहीं। पानी तो आपको पीना पड़ेगा, बिना पानी तो वैसे भी जीवन नहीं है, है ना। बट आप अपने खाना, अपना जो फूड है उसको अलग-अलग चीजों से सब्सटीट्यूट कर सकते हो। मान लीजिए कोई रोटी खाता था तो रोटी की जगह चावल कर लिया किसी ने सब्सटीट्यूट, है ना, रेगुलर चावल, पिज्जा या और बाकी चीजें, सी फूड वगैरह खाने लग गए। लेकिन वाटर जो है, यानी कि फूड में तो आप चेंज कर सकते हो, उसमें टाइम के अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपने उसमें चेंज कर लिया, लेकिन वाटर, पानी, वो इतना एसेंशियल है कि आप उसको नहीं कर सकते चेंज, बदल ही नहीं सकते। अगर पानी नहीं पीना पियोगे, पानी को अगर सब्सटीट्यूट कंप्लीटली पानी की जगह कोल्ड ड्रिंक ही पीने लग जाओगे, मिल्क ही पीने लग जाओगे, तो आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे, बड़ा प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। इसलिए आप उस चीज को बदल नहीं सकते। ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन में भी वाटर के जैसे कुछ फीचर्स हैं, वाटर के जैसे कुछ प्रोविजंस हैं जिसको आप चेंज नहीं कर सकते, एसेंशियल्स हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन उन चीजों में चेंज नहीं कर सकता, उन जो वाटर के जैसी, जैसे जिनको हम बेसिक स्ट्रक्चर के अंडर में रखते हैं, बाकी सारी चीजें चेंज कर सकते हैं। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर कैसे आया, किस तरीके से आया, बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, बहुत मजेदार कहानियां हैं, वो मैं आपको एक बहुत अच्छी क्लास में नेक्स्ट चैप्टर में लूंगा, समझाएंगे। अभी इतना ही देख लीजिए, ठीक है। केशवानंद भारती केस 1973, इसके अंदर ये प्रोविजन, ये इस तरीके का बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो दिया गया था, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम प्रोसीजर देख लेते हैं कि आर्टिकल 368 में किस किस तरीके का प्रोविजन किया जाता है, कैसे अमेंडमेंट करते हैं। तो इस अमेंडमेंट को समझते हैं। The bill can be introduced either by a minister और by a private member and does not requires prior permission of the president. ठीक है, देखिए कई सारे बिल्स में कई सारी चीजें, जैसे मनी बिल आप देखोगे तो प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए होती है। तो सबसे पहली चीज तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के लिए कोई बिल अगर आता है तो उसके लिए प्रेसिडेंट से प्रायर रिकमेंडेशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, राष्ट्रपति से पहले पूछने की जरूरत नहीं है कि भाई बदलाव करना है कि नहीं, बाद में जाएगा उसके पास। दूसरी चीज कि पार्लियामेंट का कोई भी पर्सन, कोई भी मेंबर, सॉरी पार्लियामेंट का कोई भी मेंबर, फिर चाहे वो मिनिस्टर हो या फिर वो प्राइवेट मेंबर हो, इस बिल को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, अब आप कहोगे सर प्राइवेट मेंबर कौन से हो गए, निजी व्यक्ति कौन से आ गए, क्या यहां पर कोई प्राइवेट पर्सन है जिनको रिजर्वेशन दिया गया है, क्या मनी मनी वाले प्राइवेट सेक्टर वाले कोई पर्सन है? ऐसा नहीं है। देखिए समझिए, प्राइवेट मेंबर और मिनिस्टर का पार्लियामेंट में दो टाइप के मेंबर्स होते हैं, उनको दो कैटेगरी में हम डिवाइड करते हैं। एक जिसको हम गवर्नमेंट मेंबर बोलते हैं, ठीक है, इस चीज को मैं यहां पर मेंशन कर देता हूं, ये या नेक्स्ट स्लाइड में मैं मेंशन कर देता हूं। ठीक है, पार्लियामेंट की अगर हम बात करें तो मेंबर्स की बात करते हैं ना, तो मेंबर्स को हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक गवर्नमेंट मेंबर, दूसरा private member. Private member. Government members कौन से होते हैं? गवर्नमेंट मेंबर्स वो होते हैं जो मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, यानी कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, मंत्री परिषद, उसके जितने भी मेंबर हैं, जितने भी सदस्य हैं, वो सरकारी सदस्य कहलाते हैं, गवर्नमेंट मेंबर कहलाते हैं। प्राइवेट मेंबर वो होते हैं जो अदर देन मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, अदर देन मिनिस्टर्स, यानी कि ऐसे सारे के सारे मेंबर्स जो मिनिस्टर नहीं है लेकिन एमपी हैं, ठीक है, वो सारे के सारे प्राइवेट मेंबर कहलाते हैं। ठीक है, अब क्योंकि मिनिस्टर्स तो 15% ही हो सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में भी ये भी तो प्रोविजन है कि हाउस जो है उस हाउस का टोटल, जो अगर हम बात करते हैं हाउस का की टोटल स्ट्रेंथ की, जो टोटल स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ की ओनली 15% जो है उसका ओनली 15% आपका मिनिस्टर्स आप उसको रख सकते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में रख सकते हैं, एग्जीक्यूटिव के अंदर में रख सकते हैं, 15% से एक्सीड नहीं हो सकते। तो 15% के अलावा जो बाकी के जितने भी मेंबर्स बच गए, जो मिनिस्टर नहीं बने, वो सारे प्राइवेट मेंबर्स बच गए। यानी कि इवन आपके कोई भी आपका पसंदीदा आपके एरिया का कोई भी मेंबर हो, एमपी हो, और वो पार्लियामेंट में मिनिस्टर नहीं है, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल को प्रेजेंट कर सकता है। लेकिन ये अलग चीज है कि कभी भी प्राइवेट मेंबर जब बिल प्रेजेंट करते हैं तो उनके ऊपर इतना फोकस किया नहीं जाता, सबको लगता है कि क्या यार फालतू में अपना अपना मतलब वो बनाने के लिए आ गया है, अपने आप को हीरो समझता है ज्यादा, तेरा पास करवाएंगे अभी। गवर्नमेंट को लगता है यार ये प्राइवेट मेंबर का पास हो गया तो फिर गवर्नमेंट की क्या जरूरत है, तो सारा क्रेडिट कहीं वो मेंबर ही ना ले जाए। तो प्राइवेट मेंबर्स के बिल 1970s के बाद से पास ही नहीं होते कभी भी, कोई भी बिल लेकर गया है वो नहीं पास होते। तो सबसे पहली चीज तो ये। अब सेकंड चीज, पास कराने के लिए आपको क्या चाहिए, किस तरीके की मेजोरिटी चाहिए? तो इस बिल को पास कराने के लिए the bill must be passed in each house, सबसे पहली चीज by a special majority. Clear चीज समझ लेना, ठीक है। हर सदन के विशेष बहुमत से आपको चाहिए। हर सदन का मतलब, इसका मतलब आ गया कि आपको ये सेपरेटली लोकसभा से भी और सेपरेटली आपको राज्यसभा से भी, इन दोनों से ही पास कराना पड़ेगा। अगर एक भी हाउस ने इसको पास नहीं किया तो बिल कैंसिल हो जाएगा, अमेंडमेंट नहीं होगा। तो सबसे पहली कंडीशन दोनों हाउस से पास होना चाहिए। सेकंड कंडीशन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है स्पेशल मेजोरिटी। अब मैक्सिमम लोगों को लगता है कि स्पेशल मेजोरिटी का मतलब केवल 2/3 मेजोरिटी है। अब एक पार्ट तक सही है लेकिन कंप्लीटली सही नहीं है। स्पेशल मेजोरिटी का मतलब समझिए, that is a majority of the total membership of the house and a majority of 2/3 of the members of the house present and voting. अब इसमें दो चीजें हैं, बड़े ध्यान से समझना क्योंकि इस केस में मैक्सिमम स्टूडेंट्स फंस जाते हैं, उसको मैं आपको समझा देता हूं। देखिए, total member of the house पहली चीज है, and present and voting 2/3 of the present and voting ये सेकंड चीज है। अब स्पेशल मेजोरिटी के लिए दो कंडीशंस होनी जरूरी है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि एक बिल आया कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने के लिए, संविधान में संशोधन करने के लिए एक बिल लेकर के आए गए और वो लोकसभा में लाया गया, ठीक है, वो लेकर के लाया गया लोकसभा के अंदर, या चलिए हम लोकसभा के अंदर ले लेते हैं, और लोकसभा के अंदर टोटल मेंबर्स हम यहां पर लगा लेते हैं कि 545, ठीक है, हम 545 मान करके चलते हैं कि टोटल स्ट्रेंथ अभी फिलहाल हाउस के अंदर 545 मेंबर्स की है।
अब जो बिल लाया गया उस बिल को पास कराने की सबसे पहली कंडीशन तो क्या रहेगी कि इस 545 का इसका 51% तो आपको चाहिए ही, 50 प्लस 1, ठीक है, 50 प्लस 1 यानी कि इनकी तो मेजोरिटी आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक। सबसे पहले आपके पास 545 को अगर 50 प्लस 1 का अगर करेंगे तो ये स्ट्रेंथ आपकी ऑलमोस्ट बनेगी 273 के पास, ठीक है, 273। तो 273 मेंबर्स का तो सपोर्ट होना ही होना चाहिए, सबसे पहली कंडीशन। अगर मान लेते हैं हाउस में वोटिंग हो रही है और उस वोटिंग के टाइम हाउस के अंदर केवल 300 मेंबर्स मौजूद हैं। अब उन 300 मेंबर्स में से पहली कंडीशन ये कहती है कि कितने भी लोग प्रेजेंट हो, पहली कंडीशन में उसका कोई लेना देना नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं है। पहली कंडीशन ये कहती है कि जो टोटल स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ का 50 प्लस 1 वो बहुमत वो तो होना ही होना चाहिए, फिर चाहे 300 लोग प्रेजेंट हो, फिर चाहे 250 लोग प्रेजेंट हो, है ना, 250 होंगे तो काम ही नहीं चलेगा, फिर चाहे 400 हो, 450 हो, 350 हो, 300 हो, कितने भी हो, इतनी मेंबर्स तो मिनिमम होने ही होने चाहिए जो उसके ऊपर अपना कंसेंट देते हो। अब जब उसके बाद फिर सेकंड स्टेज पे जाते हैं, ये हो गया स्टेज फर्स्ट, ये हो गया स्टेज फर्स्ट। अब जब स्टेज फर्स्ट क्लियर हो गया उसके बाद काउंट किया जाता है 2/3 मेजोरिटी। फिर ये देखा जाता है कि कितने लोग प्रेजेंट थे और कितने लोग वोटिंग करने आए। तो ये तो टोटल हो गया, ये तो टोटल हो गया, ठीक है, 545 में 273 मिनिमम आपको चाहिए ही चाहिए। अब मान लेते हैं कि हाउस के अंदर स्टेज 2 की बात कर लेते हैं, ठीक है, स्टेज 2 की बात कर लेते हैं। स्टेज 2 के अंदर क्या होता है, मान लेते हैं कि जो वोटिंग, जिस जिन लोगों ने वोटिंग की उन लोगों की टोटल स्ट्रेंथ जो थी वो 350 थी, बाकी लोग नहीं आए, है ना, बाकी के 200 के अराउंड लोग जो हैं वो चले गए, घूमने गए या बीमार हो गए या कोई भी रीजन हो गया कि वो नहीं आ पाए, इतने ही लोग आए। तो पहली कंडीशन तो ये होगी कि 273 वोट आपके पास होने चाहिए, ये तो देखा ही देखा जाएगा। अब 350 का 2/3 मेजोरिटी भी चेक की जाएगी कि भाई 2/3 मेजोरिटी टोटल हो रही है कि नहीं। तो ये अगर 370 मेंबर्स हैं और 350 प्रेजेंट है, तो अगर 273 ने वोट कर दिया तो 2/3 तो ऑलरेडी हो ही गई, ठीक है, उसमें कोई इशू आया ही नहीं 2/3 मेजोरिटी के लिए। 2/3 मेजोरिटी का मामला तब ज्यादा पड़ जाता है जब मान लीजिए पूरे के पूरे मेंबर आ गए, 545 के 545 आ गए, अब टू थर्ड मेजोरिटी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, ठीक है। आप जब वोट करेंगे तो ये तो फिफ्टी परसेंट ही हुआ, फिफ्टी प्लस वन। अब यहां पर टू थर्ड मेजोरिटी फिर काउंट की जाएगी, फिर साढ़े तीन सौ प्लस कुछ वोट आपके पास होने चाहिए, तब आप टू थर्ड मेजोरिटी के अंडर में यहां पर आओगे, ठीक है। ये उस टाइम फिर आपके थ्री सेवेंटी या कुछ भी इतना अराउंड मेंबर्स होंगे तब माना जाएगा। तो दो कंडीशन है, एक तो जितनी भी टोटल स्ट्रेंथ है उसका फिफ्टी परसेंट प्लस वन उसकी सिंपल मेजोरिटी आपके पास होनी चाहिए। दूसरा टू थर्ड मेजोरिटी काउंट की जाएगी जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है उनमें। समझ रहा हूं कि आपको माइंड में काफी लोगों को डिस्ट्रैक्शन हो गया होगा, दिमाग का दही हो गया होगा, थोड़ा सा ऐसा ही है ये कॉन्सेप्ट, थोड़ा टफ है, उसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। चीज़ें कई बार पॉलिटी में बहुत सारी टफ होती है, लेकिन उस टफ चीज़ों को भी समझना पड़ेगा। अगर थोड़ा दिक्कत होती नहीं समझ में आता तो वीडियो बैक करना है, रिवाइंड करना है, रिवाइंड करके एक बार फिर से देख लेना है, आप समझ जाएंगे, आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी कि क्या चीजें हैं। तो ये हो गई। अब एक कंडीशन तो आपने ये देख ली, दूसरी condition, each house must pass the bill separately, यानी कि दोनों ही सदनों से, दोनों ही हाउसेस से बिल सेपरेटली अलग अलग होकर के पास होगा। लोकसभा में भी पास कराना पड़ेगा, राज्यसभा में भी पास कराना पड़ेगा, दोनों में सेम कंडीशन लगेंगी, स्पेशल मेजोरिटी दोनों में ही चाहिए होंगी, ठीक है। अगर दोनों ही सदन जो है उन दोनों, जैसे यहां पर देख रहे हैं ना, ये देखिए ये पास करवा रहे हैं बिल, बातचीत कर रहे हैं, इस तरीके से हाउस होता है। तो ये इंडिया का नहीं है, बाहर के, लेकिन एक आपको एक दिखाने के पर्पज से हमने बताया था, तो वो हुआ। जैसे सिंपल बिल होता है, एक नॉर्मल साधारण बिल होता है, उस बिल में क्या होता है कि अगर मान लेते हैं कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के बीच में कोई डिसएग्रीमेंट है, एक जना पास कर रहा है, एक जना पास नहीं कर रहा, यानी एक हाउस पास कर दे रहा, दूसरा हाउस उसको पास नहीं कर दे रहा, तो उसको कंप्लीट करने के लिए, उसको दूर करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविजन है आर्टिकल 108 में, जिसको हम ज्वाइंट सेशन बोलते हैं, ठीक है। संयुक्त अगर हम बात करते हैं तो संयुक्त रूप से दोनों सदनों का सेशन बुला करके और संयुक्त अधिवेशन बुला करके कार्य उसमें वोटिंग करा करके मामला निपटाया जा सकता है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद लिए आप इस तरीके की कोई भी जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन नहीं कर सकते। In case of disagreement between the two houses there is no provision for holding a joint sitting of the no provision for holding a joint sitting of the two houses for the purpose of deliberation and passage of the bill. यानी कि आप उसको क्रॉस, इसने और इस दोनों ने, और इन दोनों में से एक ने भी कैंसिल किया तो वो बिल कंप्लीटली कैंसिल हो गया, फिर अमेंडमेंट होगा नहीं कभी भी। ये चीज ध्यान रखना, अमेंडमेंट के लिए जॉइंट सिटिंग बुला ही नहीं सकते। यहां से क्वेश्चन बन जाएगा आपका प्री के अंदर, कैसे बनेगा बड़े ध्यान से समझना। क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नांकित कथनों पर ध्यान पर विचार कीजिए, और पहला कथन फर्स्ट स्टेटमेंट दे दिया जाएगा कि The process of amendment of constitution is given in part 21 and article 368। संविधान में संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन संविधान के भाग 21 के अनुच्छेद 368 में दिया गया। पहली स्टेटमेंट आपको ट्रू एंड फॉल्स देखना है, मैं अभी बाकी स्टेटमेंट्स भी बता देता हूं। सेकंड स्टेटमेंट आपसे कह दिया जाएगा, आपको कहा जाएगा कि constitution amendment bill can be introduced only by a minister. संविधान संशोधन विधेयक को केवल एक मंत्री ही प्रस्तुत कर सकते हैं। Third statement, for, uh, before introducing, before introducing the, before introducing the constitution amendment bill in parliament, a prior, prior recommendation, a prior consent of president is required. संसद में संविधान संशोधन विधेयक पेश करने से पहले राष्ट्रपति की सहमति या पूर्वानुमति आवश्यक है। थर्ड स्टेटमेंट, संविधान, uh, a joint sitting can be held in case of disagreement between houses of parliament on a constitution amendment bill. संविधान संशोधन विधेयक पर संसद के दोनों सदनों में मतभेद होने पर एक संयुक्त सदन बुलाया, संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है। और अब आपको कहा जाएगा कि चूज द करेक्ट स्टेटमेंट्स, सही कथन चुनिए, और आपको विकल्प ऑप्शंस दे दिया जाएगा। One only second and three four third correct, से B only 1 and 4 correct, C 1 2 3 and 4 all are correct, and D 1 2 3 4 all are wrong, सारे गलत, कोई भी नहीं। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर देना है, डी स्टेटमेंट आएगा, सारी की सारी स्टेटमेंट गलत हो गई, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं हुई। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन जो है प्रीलिम्स में आपसे आएगा, जो आपको समझते हुए चलना है। तो दोनों ही हाउसेस से पास कराना है। अब एक और भी प्रोविजन है, एक और भी तरीका है। आर्टिकल 368 की अगर हम बात करते हैं तो उसमें दो तरीके के प्रोविजन है, समझिए। इधर मैं आपको दिखाता हूं। If the bill seeks to amend the federal provisions of the constitution, it must also be ratified by the legislature of half, ये अच्छे हाफ है, half of the states by a simple majority. कोई भी ऐसा अमेंडमेंट जो इंडिया के संघीय ढांचे, फेडरल स्ट्रक्चर को प्रभावित करता हो, उसके लिए लोकसभा और राज्यसभा का बहुमत तो चाहिए ही चाहिए।
50% स्टेट्स, उनका भी आपको एक रेटिफिकेशन चाहिए। इसको इस तरीके से समझते हैं, मैं आपके लिए इजी कर देता हूं इस प्रोसेस को, बड़े ही ध्यान से समझना, इजी करते हुए चलेंगे तो आप इसको बड़े ही आराम से समझ जाएंगे। आर्टिकल 368 को इस तरीके से समझिए। 368 इसमें दो तरीके के प्रोविजन है, दो तरीके के प्रोसेस है। पहला, ठीक है, पहले वाले के लिए आपको लोकसभा, ठीक है, प्लस राज्यसभा, इन दोनों की स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होगी, ठीक है, is equal to special majority, विशेष बहुमत चाहिए, सेपरेट सेपरेट, ठीक है। तो इसको अगर सही तरीके से बनाया जाए तो मैं थोड़ा करेक्टली इसको ज्यादा बना देता हूं, तब आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। इसके लिए क्या चाहिए, इसको ऐसे समझिएगा। इसके लिए आपको लोकसभा की स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, ठीक है, इसके लिए आपको राज्यसभा की स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, ठीक। ये दो प्रोसेस है, इन दोनों की स्पेशल मेजोरिटी से इसको चेंज किया जा सकता है। दूसरी प्रोसेस उस, उन फीचर्स के लिए, उन चीजों के लिए है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट करते हैं, संविधान के संघात्मक ढांचे को प्रभावित करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो सेवंथ शेड्यूल है, सातवीं अनुसूची है, जिसमें सेपरेशन ऑफ पावर है, तीन अलग अलग लिस्ट दी गई है, union list, state list, concurrent list. अब ऐसे में किसी स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट को, राज्य सूची के किसी विषय को, और उसको वहां से हटा करके आपको यूनियन लिस्ट में डालना है, ठीक है, संघीय सूची में डालना है या कंकरेंट लिस्ट में डालना है, समवर्ती सूची में डालना है, तो ये बेसिकली आपके फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट करता है। स्टेट की पावर कम हो रही है, फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट कर रहा है, तो उसके लिए आपको एक अलग प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। और उस अलग प्रोसेस में क्या होगा कि लोकसभा की स्पेशल मेजोरिटी तो चाहिए ही चाहिए, राज्यसभा की भी स्पेशल मेजोरिटी आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। लेकिन तीसरे एक और भी चीज आ गई, आपको क्या है, आपको 50% जो स्टेट लेजिस्लेचर्स हैं, राज्य के विधानमंडल हैं, इनकी सिंपल मेजोरिटी, ठीक है, नॉर्मल। अब एसएम लिखूंगा, सिंपल मेजोरिटी लिखूंगा तो एसएम एसएम हो जाएगा, ये स्पेशल, इसको मैं स्पेशल कर देता हूं, एसपी एसपी, ठीक है, स्पेशल मेजोरिटी। तो यहां पर मैं सिंपल मेजोरिटी की जगह एक टर्म यूज कर रहा हूं, नॉर्मल, ठीक है, आप उसको सिंपल मेजोरिटी से लेना, मैं बस सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूं कि एक नॉर्मल मेजोरिटी आपको चाहिए, क्योंकि एस लिख दूंगा तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि ये उसमें भी एस लिखा था, इसमें भी एस लिखा था। सिंपल मेजोरिटी यानी कि साधारण, साधारण साधारण बहुमत यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर के सिंपल मेजोरिटी से चाहिए, लेकिन वो 50% आपके पास होना चाहिए, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना है। हाफ, आधे स्टेट, तो ये एक प्रोविजन है। ये दो ही तरीके हैं जिसको आपको समझना है। अब मुद्दा ये आता है कि अगर मान लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो रहा है, फेडरल स्ट्रक्चर के ऊपर इंपैक्ट करने वाला कोई कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो रहा है, तो उस टाइम कोई एक स्टेट के अंदर स्टेट लेजिस्लेचर है ही नहीं, है ना, इलेक्शन होने वाले हैं वहां पर, या एक दो या तीन स्टेट में नहीं है, ठीक है, तो उन दोनों के इलेक्शन का वेट नहीं किया जाएगा कि यार कि पहले इनका इलेक्शन हो जाने दो फिर वेट करेंगे फिर आ जाएगा, उनको साइड कर दिया जाता है, बाकियों का 50%, क्योंकि टोटल का 50% चाहिए ना, तो एक दो स्टेट का इतना फर्क पड़ता नहीं है, अगर कोई गवर्नमेंट जिसके पास मेजोरिटी है वो कर लेती है, ठीक है। अगर बहुत सारे स्टेट्स में अगर इलेक्शन पेंडिंग है तब उस टाइम आप देखना कभी भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट या बिल जो है वो उस टाइम प्रोसेस में नहीं लाया जाता जस्ट जिस टाइम बहुत सारे स्टेट्स वहां पर इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि उस टाइम 50% कंसेंट लेना, मेजोरिटी लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन जिस गवर्नमेंट के पास फुल मेजोरिटी है वो कर लेते हैं स्टेट्स में, जैसे इस तरीके, जैसे करंट में अभी की गवर्नमेंट, नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट, पहले की अगर हम बात करें तो जवाहरलाल नेहरू की गवर्नमेंट, इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट, ये कुछ ऐसे गवर्नमेंट्स होती थी जिनके सेंटर में भी गवर्नमेंट होती थी और बहुत सारे स्टेट्स में भी, मैक्सिमम स्टेट्स में भी गवर्नमेंट होती थी, तो उनको कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी कभी भी। इसलिए आप देखना ना, इंदिरा गांधी के टाइम में बहुत ज्यादा अमेंडमेंट हुए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हर टाइप के अमेंडमेंट हुए थे, ठीक है। लेकिन जैसे ही कोई भी, अगर हम बात करते हैं कि सेंटर में कोई कोलिशन गवर्नमेंट है, गठबंधन की सरकार है, स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट नहीं है, तो उसका इंपैक्ट नॉर्मली आप देखोगे स्टेट्स में भी देखने को मिलता है। स्टेट्स में भी अलग-अलग जगह पर अलग-अलग पार्टियां होती हैं। मेजोरिटी स्टेट्स में किसी एक पार्टी की गवर्नमेंट होना बड़ा मुश्किल हो जाता है, पॉसिबल नहीं होता है। तो ऐसे में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट करने वाले, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि कंसेंट बहुत मुश्किल हो जाता है लेना। ये चीजें हैं, ठीक है, ये समझ लिया आपने। अब इसके साथ-साथ एक और समझना है, ये तो हम देख ही लिए, सिंपल मेजोरिटी आपने देख लिया, वोटिंग हो गई, ये आपको यहां पर दिखाया था, <laughs> ये हमारे पीपीटी मेकर ने बनाया आपके लिए कि देखिए जाकर वोटिंग दिखा रहे हैं कि कैसे वोटिंग होती है ना, कि लोग जा रहे हैं जाकर के वोट डाल करके आ रहे हैं, थोड़ा सा क्रिएटिविटी लाने की कोशिश की गई थी। चलिए आगे देखते हैं, अब अगली बात करते हैं। अब एक और चीज समझना है कि after duly passed by both the houses of parliament and ratification by the state legislature where necessary, the bill is presented to the president for assent.
मान लेते हैं कि जो फर्स्ट वाला जो था सिचुएशन था, एक जो फेडरल स्ट्रक्चर को इंपैक्ट नहीं करता, उसको चेंज करने वाला अगर जो बिल पास किया गया लोकसभा राज्यसभा से, तो फिर उसको प्रेसिडेंट के पास भेज दिया जाता है कि हाँ भाई देखो लोकसभा राज्यसभा ने भेज दिया, अब आप बताओ, आप सहमति दीजिए। अब नॉर्मली होता क्या है, इस चीज को समझिए। The president must give his assent to the bill, must give his assent, ये चीज समझिएगा। नॉर्मली प्रेसिडेंट के पास कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स होती हैं और उसमें वीटो पावर्स भी आते हैं, है ना। डिस्क्रिशनरी पावर्स कुछ सिचुएशनल्स होती है, लेकिन एक दो हैं जिसमें वीटो पावर है या रिकंसिडरेशन वाली चीजें हैं। प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, इस चीज को समझना मेरे दोस्त। एक कोई नॉर्मल बिल अगर पास किया जाता है ना, तो प्रेसिडेंट उसको हाउस के पास, पार्लियामेंट के पास रिकंसिडरेशन के लिए भी भेज सकते हैं। वो सो कह सकते हैं कि यार दोबारा पुनर्विचार कर लो, मेरे को कुछ चीजें ठीक करवानी, मेरे को कुछ चीजें सही नहीं लग रही, या वीटो कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल एक ऐसा बिल है जिसमें प्रेसिडेंट की कुछ भी नहीं चलती है, ठीक है। अगर पार्लियामेंट ने पास कर दिया और जहां पर जरूरत है स्टेट लेजिस्लेचर्स की, उन्होंने भी अगर रेटिफिकेशन कर दिया, तो प्रेसिडेंट को साइन करना ही पड़ेगा, वो कुछ भी नहीं कर सकते। यानी कि ना तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल को वो रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं और ना ही वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के ऊपर वीटो कर सकते हैं। कंसेंट देना ही देना पड़ेगा। पावरफुल इस चीज में पार्लियामेंट को, लोकसभा राज्यसभा को आप देखोगे ज्यादा वो दी गई है, है ना। He can neither withhold his assent to the bill nor return the bill for reconsideration of the parliament. Simple सी चीज है। अब जैसे ही प्रेसिडेंट जो अपना एसेंट देते हैं, साइन करते हैं, और साइन करते ही वो बिल जो है वो एक्ट बन जाता है और कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हो जाता है, संविधान में संशोधन यहां से हो जाता है। तो ये है एक प्रोसेस, सिंपल सी प्रोसेस। अब इस सिंपल सी प्रोसेस के बाद आपको ये जानने की जरूरत है कि संशोधन किस प्रकार के, आर्टिकल 368 में किस प्रकार के अमेंडमेंट है, टाइप्स ऑफ अमेंडमेंट आपको जानने हैं। तो आर्टिकल 368 के अंदर दो तरीके के अमेंडमेंट की बात की गई है, जो मैंने आपको बता दी थी, है ना, कि that is by a special majority of parliament पहला, ठीक है, ये हो गया पहला। दूसरा, and also through the ratification of half of the states, ठीक है, इन सिंपल मेजोरिटी, तो ये सेकंड, ये दोनों सिचुएशंस मैंने आपको बता दी थी, ठीक है। अब इन दोनों के अलावा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक और तरीके से भी अमेंडमेंट हो सकता है, जिसको कि आर्टिकल 368 के अंडर में नहीं मानते, ठीक है। इस चीज को समझिए, कॉन्स्टिट्यूशन में टाइम टू टाइम कई सारी चीजें बदलती रहती हैं, चेंज होती रहती हैं।
लेकिन आर्टिकल 368 के थ्रू जो चेंजेस हुए उनको हम अमेंडमेंट के रूप में याद रखते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके लिए स्पेशल मेजोरिटी लगती है, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वो चीज हो जाती है। कुछ चीजें जो बहुत नॉर्मल है जिसके लिए बहुत स्पेशल मेजोरिटी की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो सिंपल मेजोरिटी से भी चेंजेस हो जाते हैं, ठीक है। But some other articles provide for the amendment of certain provisions of constitution by a simple majority of parliament, that is a majority of the members of each house present and voting. Simple है ना, यानी कि जितने भी प्रेजेंट हैं उनका 50 प्लस 1, 50 प्लस 1, ठीक है, ये आपके पास होना चाहिए, तो आपका वो हो जाएगा। अब जो सिंपल मेजोरिटी से अमेंडमेंट होते हैं उनको हम आर्टिकल 368 के अंडर में नहीं लेते हैं। आर्टिकल 368 के अंडर में हम केवल दो ही कंडीशंस लेते हैं, जो दो कंडीशंस हम बात कर चुके हैं उन्हीं को ही हम अमेंडमेंट के अंडर में रखते हैं। अमेंडमेंट ये भी हैं लेकिन ये आर्टिकल 368 के अंडर में नहीं होते, नॉर्मल तरीके से हो जाते हैं, इसलिए इनको हम ज्यादा फोकस नहीं करते हैं और ये जरूरी भी है, ठीक है। रीजन क्या है, क्योंकि अगर हर तरीके के अमेंडमेंट को आप याद करने लग गए तो अभी तो मेरे दोस्त आप ऑलमोस्ट 104 के अंडर 105 का प्रोसेस अभी तो चल रहा है, थोड़े टाइम में भी हो जाए। अभी तो 104 संशोधन याद करते हो आप, 104 अमेंडमेंट याद करते हो। अगर ये नॉर्मल वाले भी करने पड़ जाते ना तो आप कम से कम 400, 500, 400, 500 अमेंडमेंट कर रहे होते याद। सोचो आप 104 अमेंडमेंट है उनको याद करने, उनका यूज करने में हमारी कितनी ज्यादा बुरी हालत हो जाती है, वाट लग जाती है। उतने सारे कैसे करते? आपके लिए तो एग्जाम के लिए भी बड़ी सिचुएशन खराब हो जाती है। तो आप तो शुक्र मनाइए इस चीज के लिए, ऊपर वाले को thank you बोले कि thanks, आपने एक ऐसा भी प्रोविजन कर रखा है कि कोई सिंपल चेंजेस करने हैं, नॉर्मल चेंजेस करने हैं, उसके लिए सिंपल मेजोरिटी से भी कर सकते हैं। आर्टिकल 368 का यूज करके ही अमेंडमेंट करना कोई कंपलसरी नहीं है, नहीं तो बड़ा बुरा हाल हो जाता, ठीक है। अब देख लेते हैं कि कौन कौन से चीजें हो सकते हैं। तीन तरीके के अमेंडमेंट मैंने आपको बताया। अगर हम बात करते हैं तीन तरीके के अमेंडमेंट कौन कौन से हैं, सबसे पहले amendment by a simple majority of the parliament, फिर amendment by special majority of parliament, ये आर्टिकल 368 के अंडर में रहेगा। और तीसरा वाला amendment by special majority of parliament plus ratification of half of the state legislature. ये तीन तरीके के अमेंडमेंट के प्रोसेस इंडिया में हो गए। अब कौन कौन से हैं वो देख लीजिए। सिंपल मेजोरिटी से क्या क्या होता है उसको समझ लेना है, ठीक है, जो आर्टिकल 368 के अंडर में नहीं आती। जैसे कि अगर हम बात करते हैं एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट, नए राज्य बनाने हो। जैसे कि अगर हम आप देखेंगे कि अभी जम्मू कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ और जम्मू कश्मीर को स्टेट का जो उसका स्टेटस था वो उससे लेकर के खत्म करके अबोलिश करके उसको डिवाइड किया गया और दो यूनियन टेरिटरीज बनाई गई, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख। उसके लिए कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ। अगर कोई और प्रोविजन उसमें ना हो जो सेंटर स्टेट रिलेशन या किसी और इंपॉर्टेंट चीज से जो आर्टिकल 368 के अंडर में आता हो वो ना हो तो सिंपल मेजोरिटी से हो जाता है। क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स जो हैं जिनका रीऑर्गेनाइजेशन जब किया गया तो उस टाइम उनके लिए अमेंडमेंट किए गए थे। जैसे आप देखेंगे सिक्किम, उसके लिए अमेंडमेंट, और भी कई सारे स्टेट के लिए, लेकिन वो स्टेट बनाने के लिए नहीं बल्कि उसके अंदर कुछ और स्पेशल फीचर्स थे, उन स्पेशल फीचर्स के लिए किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए प्रेसिडेंट के इलेक्शन में उनको पार्टिसिपेशन दे दिया गया। अभी तो जम्मू कश्मीर को प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेशन है ही नहीं, उसके लिए अमेंडमेंट करना पड़ता है। अभी तो नॉर्मल सिचुएशन थी तो नॉर्मल तरीके से ही कर दिया। तो एक नए स्टेट्स बनाने के लिए आपको कोई वो रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो ये तो इस तरीके से भारत का लद्दाख का एरिया है, ठीक है, इसको इधर रखना है। अगर हम बात करते हैं कि formation of new states and alteration of areas, boundaries of name of existing state, अगर हमारे स्टेट्स के अंदर कोई भी हमें चेंज करना है टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये जे एंड के हो गया, ये जे एंड के हो गया और ये लद्दाख हो गया, ठीक है, ये लद्दाख हो गया हमारा, ठीक है। अब उसके लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। टाइम टू टाइम आप देखोगे जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन का एक्ट बना 1956 के अंदर, तो 1956 के उस एक्ट के थ्रू इंडिया के अंदर कई सारे स्टेट्स की बाउंड्री चेंज की गई थी। आप देखोगे ना, आप यहाँ पर स्टेट आप देखना 1956 में इस तरीके का स्ट्रक्चर था, 62 में अलग अलग जुड़ गए, 75 में और कई सारे स्टेट्स देखिए यहाँ पर जुड़ते चले जा रहे हैं, है ना। तो वो क्या हुआ, अलग अलग स्टेट्स को तोड़ करके निकाल करके बनाए गए, उसके लिए कोई संशोधन अमेंडमेंट नहीं हुआ, वो सिंपल मेजोरिटी से आप कर सकते हैं। अबोलिशन और क्रिएशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल्स, राज्य की जो विधान परिषद है इसका निर्माण ये भी सिंपल मेजोरिटी से कर सकते हैं, इसके लिए भी अमेंडमेंट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये ध्यान रखना, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा है, क्योंकि जब अगर किसी लेजिस्लेटिव काउंसिल को बनाना है तो सबसे पहले क्या होता है, जो स्टेट है उस स्टेट की जो विधानसभा है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, जिसको हम लेजिस्लेटिव असेंबली है, ये एक अपना प्रस्ताव, ठीक है, उसको पारित करेंगी टू थर्ड मेजोरिटी से, टू थर्ड स्पेशल मेजोरिटी से पास करेंगे। अब स्पेशल मेजोरिटी से इनके प्रपोजल को अगर स्टेट ने पास कर दिया तो वो प्रपोजल भेजा जाएगा पार्लियामेंट के पास, ठीक है, पार्लियामेंट के पास। अब पार्लियामेंट में क्या होगा कि लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों में क्या चाहिए, इन दोनों की सिंपल मेजोरिटी, ठीक है, इन दोनों की सिंपल मेजोरिटी चाहिए, साधारण बहुमत चाहिए। तो सिंपल मेजोरिटी से किसी भी स्टेट में आप लेजिस्लेटिव काउंसिल बना सकते हैं, किसी भी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल को हटा सकते हैं। ये मामला, ये इशू इंपॉर्टेंट इसलिए था, इसको मैंने यहाँ पर डिस्कस इसलिए किया क्योंकि रीज़न ये है कि इंडिया में अभी फिलहाल एक दो स्टेट के अंदर लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाने की बात की जा रही है और एक तो एक दो से हटाने की बात की जा रही है। जैसे कि खास करके अगर हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल, तो इसके अंदर इसको हटाने के लिए, बनाने के लिए बात की जा रही है। ठीक है, आर्टिकल 171 और 169, ठीक, आर्टिकल 169 जो है ना, ये इसके लिए वर्क करता है, उसमें इसका सारा का सारा प्रोविजन दिया गया है, उसको हम बाद में पार्लियामेंट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ये देख लीजिएगा। अब इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं सेकंड शेड्यूल के लिए अगर उसमें चेंज करना है तो भी आप सिंपल मेजोरिटी से कर सकते हैं। ठीक है, संसद में अगर कोरम उसमें चेंज करना है, वेतन भत्ते हैं, सैलरीज और अलाउंसेज है, उसमें अगर चेंज करना है, है ना, procedure in parliament simple majority से हो सकता है। इनके विशेषाधिकार, प्रिविलेजेस, इसके लिए सिंपल मेजोरिटी से चेंजेस आप कर सकते हैं। इंग्लिश भाषा के यूज़ के लिए भी कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो प्यूजीन जजेस हैं, अवर न्यायाधीश, उसके लिए कर सकते हैं। ठीक है, बेसिकली अगर सुप्रीम कोर्ट के पावर को और ज़्यादा एक्सटेंड करना है उसके लिए कर सकते हैं। ये सिंपल मेजोरिटी से चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, ये सिंपल मेजोरिटी से हो जाते हैं यहाँ पर। ठीक है, ये यहाँ पर लद्दाख है पूरा का पूरा, और ये यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर है। ठीक, अब इस चीज़ को समझते हैं। नागरिकता की समाप्ति एवं प्राप्ति, सिटीजन, ये मामला भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको इंपॉर्टेंट इसलिए है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है इसको समझिएगा। इसका रीज़न ये है कि अभी इंडिया में एक एक्ट देखा आपने, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, उसको लेकर के काफ़ी सारे बवाल हुए, काफ़ी सारे पंगे हुए, लड़ाई झगड़े हुए, मुद्दे हुए। तो उसके लिए कोई अमेंडमेंट अगर हम बात करते तो आर्टिकल 368 के अंडर में नहीं गया, सिंपल मेजोरिटी से वो चेंज हो गया था, सिंपल मेजोरिटी से वो एक्ट आ गया था। ठीक है, ये हुआ। विधा पुनर्निर्धारण, अगर निर्वाचन क्षेत्रों का डिलिमिटेशन वगैरह वगैरह, केंद्र शासित प्रदेश, ये सारी की सारी चीजें ऐसी हैं जिनको आप अगर हम बात करते हैं तो आप वैसे कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं संसद के विशेष बहुमत द्वारा, स्पेशल मेजोरिटी। ठीक, the majority of provisions in the constitution need to be amended by a special majority of the parliament, है ना। इसमें सेम वही चीज, यानी कि जो तरीका बताया गया, तरीके को मैंने आपको पहले डिस्कस कर दिया था। मैक्सिमम प्रोविजन स्पेशल मेजोरिटी से ही होते हैं। कौन कौन से स्पेशल मेजोरिटी हैं वो आपको समझ लीजिएगा। ठीक है, कौन कौन से होते हैं वो आपको मैं दिखा देता हूँ, इधर देखते हुए चले जाना है। सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स, अगर इसमें कोई भी चेंज करना है तो फंडामेंटल राइट्स में चेंज करने के लिए आपके पास स्पेशल मेजोरिटी होनी चाहिए, ठीक है। डीपीएसपी है ना, ऐसे प्रोविजन जो फर्स्ट और थर्ड कैटेगरी से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, वो चीज़ है। अब अगली चीज़, अगला जो आ गया उसको भी देख लीजिए। ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें, इनमें तो कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाली चीज़ें नहीं थी, ठीक। ये वाला थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी यूपीएससी में या किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें अमेंडमेंट से रिलेटेड जब क्वेश्चन पूछेंगे तो उसमें आपसे यहाँ पर कोई एक सब्जेक्ट, एक टॉपिक डाल दिया जाएगा कि ये बताओ कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए इलेक्शन प्रोसेस में अगर चेंज करना है तो कॉन्स्टिट्यूशन में किस तरीके से अमेंडमेंट होगा, क्या प्रोसेस अपनाया जाएगा, है ना, which process is followed for change in election procedure of president. और फिर उसमें आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे एक दो तीन, by simple majority of parliament, second by special majority of parliament only, third special majority of parliament and ratification of half of the states. इस तरीके से क्वेश्चन दिया जाता है, फिर उसमें आपको टिक मार्क लगाना पड़ता है। तो उसके लिए आपको यहां पर ध्यान रखना है कि those provision of constitution which are related to the federal structure of the polity can amended by a special majority of parliament and also with the consent of half of the state legislature. ये मैंने आपको समझा दिया गया था। अब कौन कौन से फीचर्स हैं उसको देख लीजिए, ठीक है, इसको देख लेना। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट, ठीक, extent of the executive power of the union and state, supreme court and high court उस, उसके लिए, ठीक है, distribution of legislative power between the union and state, केंद्र राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन, सेवन शेड्यूल से रिलेटेड बेसिकली ये है, ठीक है, जीएसटी है ना, सेवन शेड्यूल, पार्लियामेंट में स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन कि भाई किस स्टेट को कितनी सीट होंगी, लोकसभा में कितना होगा, राज्यसभा में कितना होगा, किसके पास ज्यादा रहेंगे, किसके पास कम रहेंगी, है ना, ये सारे। या आर्टिकल 368 इसके अंडर में इसको भी अगर अमेंड करना है, इसके प्रोसेस को भी अगर अमेंडमेंट करना है, ठीक है, तो उसके लिए भी आपको वो चाहिए होगा। तो ये कुछ चीजें थी जिसको आपको याद रखना है। अब मामला ये आता है कि क्या हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की जो ये प्रोसेस है, ये इसका कोई क्रिटिसिज्म है कि नहीं। तो भारत में आप देखोगे कि हर चीज के लिए कुछ पॉजिटिव में होते हैं तो कुछ नेगेटिव में भी आते हैं, है ना। कुछ आपके लिए क्रिटिसाइज भी करेंगे और कुछ आपको उस चीज के लिए क्या कहेंगे, साइड लाइन भी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। कुछ आपको प्रमोट करेंगे, कुछ आपको क्रिटिसाइज करेंगे। तो यहाँ पर भी इंडिया के अगर हम बात करते हैं अमेंडमेंट प्रोसीजर, इसके भी क्रिटिसिज्म किया गया है। और क्या क्या क्रिटिसिज्म है तो समझिए। सबसे पहला क्रिटिसिज्म इसमें जो दिया गया है वो ये है कि ये शायद इसमें लाइन ही नहीं चली गई, शायद हमारे टाइपिस्ट ने यहां से हटा ही दिया। हाँ हाँ, there is no provision for a special body like constitutional convention और constitution assembly for amending the constitution. The constituent power is vested in parliament and only in few cases in the state legislature. तो ये बोलते हैं कि यार इंडिया के अमेंडमेंट के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट के लिए कोई सेपरेट बॉडी नहीं बना रखी अलग से, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली टाइप। सारी की सारी पावर जो है पार्लियामेंट को दे दी गई है या कुछ मामलों में स्टेट्स को पास भी। अब ऐसे में इनको लगता है कि पार्लियामेंट जो है ना वो आर्बिट्रेरी हो सकता है, तानाशाह हो सकता है। लेकिन ये चीज ध्यान रखना है कि ये क्रिटिसिज्म एक तरीके से इतना कोई खास महत्व, इंपॉर्टेंस नहीं रखती है। रीजन क्या है, उस रीजन को जानिएगा कि भाई जब आपके पास ऑलरेडी पार्लियामेंट है जिसमें लोग इलेक्ट, लोगों के जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आए हुए हैं वो वहां पर वर्क कर रहे हैं, तो भाई आप दूसरी बॉडी क्यों बनाओगे अमेंडमेंट करने के लिए स्पेशली? और दूसरी बॉडी बनाओगे तो उसके लिए भी तो लोग आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर सारी चीजें चाहिए होंगी, और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तो थोड़ी देर कॉन्स्टिट्यूशन बनाने तक का काम होता है ना, उसके बाद थोड़ी बनी रहेगी, वो तो हो जाती है, अब बार बार थोड़ी बनाओगे। तो इस तरीके की चीजें करना वो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में ये क्रिटिसिज्म ठीक नहीं है। वो अगर जो दूसरे देशों में, अगर जैसे अमेरिका में अलग तरीके से प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन और बाकी चीजें, वो वहां का मामला है। इंडिया की सिचुएशन, इंडिया की जगह, इंडिया की परिस्थितियां थोड़ी अलग हैं, तो इंडिया के लिए अलग से कोई और बॉडी बनाना ठीक नहीं है। पार्लियामेंट ठीक है, पार्लियामेंट कर लेता है, और ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट के अंदर कि भाई कोई बड़ा इजीली कोई भी गवर्नमेंट अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकती है। स्पेशल मेजोरिटी लगती है भाई कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट आर्टिकल 368 का यूज करने के लिए, तो स्पेशल मेजोरिटी आपको कंप्लीटली लेना बहुत टफ टास्क है। अगर गवर्नमेंट के पास लोकसभा में मेजोरिटी है भी, फुल मेजोरिटी, तो राज्यसभा के अंदर वहां पर टू थर्ड मेजोरिटी लेना भाई बड़ा टफ टास्क हो जाता है। तो ऐसे में मैक्सिमम कोई अच्छा चेंज होगा तभी सब लोग, सारी पार्टियां जो हैं वो उसमें आकर के मिलकर के काम करेंगे। ठीक, पार्लियामेंट में पावर दी गई है। ठीक, अब एक और समझना है, इन्होंने कहा कि the power to initiate an amendment to the constitution lies with the parliament, hence unlike in USA the state legislature can not initiate any bill or proposal for amending constitution except in one case, that is passing a resolution requesting the uh, parent for the creation of action of legislative councils in the SB. इस चीज को समझना, ठीक है। इस चीज को अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने ये कहा कि पावर जो है ये केवल संसद में दे दी गई है, इस चीज को समझना। अब अगर ये पावर कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट को स्टार्ट करने की पावर अगर इंडिया में स्टेट्स को आप दे देते तो मेरे दोस्त इंडिया में तो सेंटर स्टेट दोनों के बीच में ऑलरेडी रिलेशंस बड़े टफ रहते हैं, लड़ाई झगड़ा डिस्प्यूट्स बने रहते हैं हर चीज के ऊपर। अब अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट स्टार्ट इनिशिएट करने की पावर अगर आप स्टेट्स को दे दोगे, है ना, सारे के सारे मामलों में, अभी तो केवल एक एक्सेप्शन है स्टेट लेजिस्लेटिव, अगर हम बात करते हैं विधान परिषद बनाने के, लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाने के लिए, उसमें वो इनिशिएट कर सकते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल को बनाने और हटाने के लिए बस, है ना, उसको अबोलिश करने और क्रिएट करने के लिए, उसके अलावा वो किसी चीज़ में इनिशिएट नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लेते हैं कि उनको मैक्सिमम या वो और भी बाकी प्रोविजंस में इनिशिएट करने की पावर दे दी जाती तो स्टेट तो सारे टाइम चेंज करने में ही लगे रहते हैं, वो कोशिश करते हैं कि स्टेट की पावर ज़्यादा हो, सेंटर की पावर कम हो, है ना, तो आपस में झगड़ा ही चलता रहता है स्टेट और सेंटर का। तो इंडिया के तरीके से देखा जाए तो वो ठीक नहीं था, इसलिए स्टेट को कम पावर देना बिल्कुल जस्टिफाइड है, सेंटर के पास ही होनी चाहिए, इंडिया की यूनिटी और उसके लिए होता है, ठीक है। चलिए अब इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं कि major part of constitution can be amended by the parliament alone, इधर by a special majority of और ए सिंपल मेजोरिटी, ये जरूर कहा जाता है। लेकिन ये भी क्रिटिसिज्म, इसका भी आंसर वही है कि स्पेशल मेजोरिटी से अगर उसको पास करना है तो कोई इजी टास्क नहीं है स्पेशल मेजोरिटी लोकसभा राज्यसभा दोनों में लेना, ठीक है। ये बाकी की सारी की सारी चीजें हैं और कुछ नहीं है, इतनी ही चीजें यहां पर इंपॉर्टेंट थी। अब इसके साथ साथ एक और अगर हम बात करते हैं कि अगर आ, इन्होंने एक और चीज के लिए भी कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के लिए आप जॉइंट सिटिंग नहीं कर सकते। जॉइंट सिटिंग के प्रोविजन के लिए भी एक क्रिटिसिज्म की जाती है इंडिया के अमेंडमेंट प्रोसेस की कि भैया जॉइंट सिटिंग आप नहीं कर सकते हैं, संयुक्त बैठक आप नहीं कर सकते हैं अगर लोकसभा और राज्यसभा दोनों उसके ऊपर सहमत नहीं है तो। तो ऐसे में संविधान संशोधन विधेयक खारिज हो जाएगा, वो कंप्लीट नहीं होगा, एक्ट नहीं बनेगा, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट नहीं होगा। तो ये इस चीज़ को समझना, इस चीज़ को आपको बताना है कि ये प्रोसेस दिया गया है ठीक है, लेकिन इसमें जॉइंट सिटिंग ना रखने का रीजन यही है कि अमेंडमेंट बहुत जरूरी रिक्वायर्ड चीज़ों में ही होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ में अगर आर्टिकल 368 के अंडर में अमेंडमेंट हो रहा है तो ऐसे में अगर जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन कर देंगे तो कोई भी गवर्नमेंट जिसके पास फुल मेजोरिटी होगी वो अपने अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज कर लेगी और वो आर्बिट्रेरी हो सकती है।
ठीक है, इसलिए दोनों हाउसेस से अलग अलग सेपरेटली पास होना बहुत जरूरी है, क्योंकि राज्यसभा में आप देखना मैक्सिमम जो, जो अगर आप बात करते हैं तो जरूरी नहीं है कि जो करंट गवर्नमेंट है लोकसभा में जिसके पास फुल मेजोरिटी, उसके पास राज्यसभा में भी इतनी ज्यादा, बहुत ज्यादा फुल मेजोरिटी हो, ठीक है। तो राज्यसभा में स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, तो ऐसे में वो कोई भी ऐसा अमेंडमेंट नहीं होने देंगे जो कि ठीक नहीं होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग सही नहीं होगा, ठीक है। तो इतना ही चीजें जानना है। अब इसके बाद आपको ये बताना है कि भाई बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, वो जरूर है, लेकिन हमें इस चीज को समझना होगा कि हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की प्रोसेस जो है वो सिचुएशन और टाइम के अकॉर्डिंग दी गई है, है ना। परिस्थितियां और आवश्यकता, नीड और सिचुएशन, है ना, हमारी नीड्स के अकॉर्डिंग है, हम अपनी अकॉर्डिंग चीजों को कर सकते हैं, और इसीलिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आज तक इतना अच्छे से वर्क करता रहा। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन रहा जिसको बार बार रिक्रिएट नहीं करना पड़ा, दोबारा से कंप्लीटली चेंज नहीं करना पड़ा। जैसे आपने कई बार देखा होगा ना, फ्रांस में या और कई सारे स्टेट्स को अलग अलग कंट्रीज में ये अमेंडमेंट का प्रोसेस था, ये प्रोसीजर था, इसी के कारण देखोगे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को और ज्यादा बेटर होने में हेल्प मिली। टाइम के अकॉर्डिंग, समय के साथ साथ वो बहुत मजबूत होता चला गया, बेटर होता चला गया, बढ़िया बनता चला गया। जो बेकार चीजें थी वो हटती चली गई, जो अच्छी चीजें थी वो यहाँ पर आती चली गई। तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ पर आपको रखना है, ठीक है। तो यही चीजें थी, इतना ही था। क्लास को लाइक शेयर करना, और अगली, अगला चैप्टर और मजेदार होने वाला, बहुत ही भयंकर जिसको हम बोलेंगे धमाकेदार, क्योंकि उसमें मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग से फैक्ट्स, इंटरेस्टिंग से स्टोरीज सुनाने वाला हूँ बेसिक स्ट्रक्चर को लेकर के। हालांकि बुक के अंदर तो केवल सिंपल एक पेज का ही है, एक या दो पेज का ही है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर, लेकिन उसको डिटेल में जानना जरूरी है, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड चीजें आपकी प्री में तो आती ही आती हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम्स में तो आती ही आती हैं, मेंस में भी आती हैं, और मेंस ही नहीं ऐसे उसमें भी आती हैं, और बहुत सारी इंटरव्यू वाली सिचुएशन में भी आपसे वो चीजें पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो बेसिक स्ट्रक्चर के ऊपर डिस्कस करेंगे, उसमें आना, आप लाइक शेयर करना, अनअकैडमी का चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी क्लासेस, और अनअकैडमी का कोर्स जब भी लें तो ये रेफरल कोड याद रखिएगा, L Y L I V E, इस एल वाई लाइव कोड को लगा करके लेना है, ठीक है। रेफरल कोड याद रखिए, जब भी सब्सक्रिप्शन लेंगे तो एल वाई लाइव से ही लेंगे, और फीस में डिस्काउंट के लिए, पर्सनल गाइडेंस के लिए आप यही रेफरल कोड लगाना है अनअकैडमी पर। आपके पास कहीं से भी फोन आए, कॉल आए, कोई भी कुछ भी बोलो, उनको बोलना कि भाई ललित सर के कोड से ही लेंगे, लेंगे तो इसी से ही लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे, <laughs> ठीक है। तो, तो मैं आपको पर्सनली गाइड भी करूंगा, और वीडियोस को शेयर करें। देखिए वीडियोस को शेयर करना बहुत ज़रूरी है मेरे दोस्त। रीज़न क्या है समझिए। आपने देखा होगा कि कई बार ये सीरीज चली, कई बार फिर होल्ड पे हो जाती है, वीडियोस नहीं आते रेगुलर, तो वो मेरे हाथ में नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको वो वाली क्वालिटी दे रहा हूँ फ्री में जो कि यूपीएससी डिमांड करती है, डिटेल अंडरस्टैंडिंग की, एक बहुत अच्छे से समझ की, जो कि हम नॉर्मली पेड कोर्स में ही देते हैं, जहाँ पर बच्चे लाखों रुपए खर्च करके पढ़ने के लिए आते हैं, उनको यही क्वालिटी वहां पर चाहिए। तो वहां पर इस ऐसे ही क्वालिटी मिलती है, सभी टीचर इतना डिटेल से और अच्छे से पढ़ाते समझाते हैं एंटरटेनमेंट के साथ। यूट्यूब पर क्या है कि सबको लगता है कि यार केवल फाइव मिनट में करा दो सारी की सारी, टेन मिनट और ट्वेंटी मिनट में करा दो यार बस, कंप्लीट लक्ष्मीकांत को one and half two hour three hour में करा दो यार बस, इतना पढ़ कर फिर उनको लगता है यार तीन घंटे में कंप्लीट करा दी किसी टीचर ने, तो यही बेस्ट है, इससे को पढ़ करके मैंने पॉलिटी में मैं तो महाज्ञानी हो गया, महा वो हो गया, सब कुछ कर लूंगा। दोस्त वो आपका टाइम वेस्ट है, कभी पास नहीं हो पाओगे जिंदगी में, कभी नहीं हो पाओगे, उससे नहीं निकलता एग्जाम। और उन्हीं वीडियोस पर मैं देखता हूँ व्यूज मिलियंस में भरे रहते हैं, तो सभी लोग जब वैसे व्यूज आते हैं तो सब लोग वीडियोस भी वैसे बनाते हैं। इसीलिए आपके लिए कोई डिटेल में एक्सप्लेनेशन वाली चीजें भी नहीं लेकर के आते कि जो आपको डिटेल में सारी चीजें समझाएं। अब मेरे जैसे कुछ लोग <laughs> आपके लिए डिटेल में जो पेड कोर्स वाली क्वालिटी है वो फ्री में देने की कोशिश करते हैं, तो उनको आप लोग शेयर ही नहीं करते, लाइक शेयर नहीं करते, तो व्यूज जब कम होते हैं तो फिर ऊपर जो मैनेजमेंट होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, तो उनको ये सोचना पड़ता है कि यार इस सीरीज को कंटिन्यू करें कि नहीं करें, है ना। वैल्यू टीचर के भी मन में एक बार के लिए आ जाता है यार कि हम इतना हार्डवर्क कर रहे हैं, वैल्यू नहीं है तो फिर क्यों पढ़ाएं। फिर हम उन्हीं बच्चों को क्लासेस देना जो बच्चे पेड में आ रहे हैं, जिनको वैल्यू है तो उनको पढ़ाते हैं, जिनको फ्री में मिल रहा है तो वैल्यू नहीं होती है। तो वो कई सारे फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण चीजें होल्ड हो जाती हैं। मैं तो चाहता हूं कि आपके लिए रेगुलर क्लासेस आए, तो मैं रेगुलर लाता हूं, मैं तो अपना पढ़ा दूंगा, लेकिन इसके लिए आपकी भी जिम्मेदारी बनती है। आप जितना शेयर करेंगे, जितने व्यूज इसके ऊपर बढ़ेंगे, आपके लिए सीरीज उतनी तेज फास्टली आपके लिए मैं कंप्लीट करा दूंगा। चलिए तो अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को शुभकामनाएं, बेस्ट विशेस। लाइक शेयर करते चले जाना है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, एल वाई लाइव कोड भूलना नहीं है। आप सबसे मिलते हैं। बेसिक स्ट्रक्चर बहुत ही मजेदार इंटरेस्टिंग क्लास होगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानियां फैक्ट्स आपको मैं वहां पर बताने वाला हूं, उसको जरूर देखना। और अब से आपके लिए डेली तीन या चार सेशंस आपके चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेंगे। तीन या चार से ज़्यादा सेशन आपको हो सकता है वो भी मिल जाए, लेकिन आप दो या तीन सेशन तो रेगुलर मिलेंगे मिलेंगे। चलिए आप सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, बेस्ट विशेस आप सबको मेरी तरफ से। जय हिंद, जय भारत, Let's Crack इट।